सब्सक्राइब करें मेरे चैनल SSC campus को और बेल आइकन दबाइए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friend, welcome to SSC campus. हम बात करते हैं White Blood Cell की, मतलब Leucocytes की, ठीक है, WBC की। तो देखिए, ब्लड में WBC की जो संख्या होती है ना, बहुत ही कम होती है और आकार में तो बहुत बड़ा होता है, अमीबा के समान बड़ा होता है। इसमें केंद्रक रहता है। जैसे कि मैंने पीछे बात किया था कि आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है, तो यहाँ पे हम अगर बात करते हैं तो WBC में केंद्रक पाया जाता है, ठीक है। इसका निर्माण जो होता है ना, बोन मैरो, लिम्फ नोड और कभी-कभी लीवर और स्प्लीन में भी होता है। इसकी मृत्यु, इसकी जो मृत्यु होती है ना, वो कहाँ होती है? ब्लड में ही हो जाती है। तो इसकी मृत्यु ब्लड में हो जाती है, ठीक है। इसका जीवन काल जो होता है दो से चार दिन का होता है। अगर मैं आरबीसी और WBC के रेशियो का बात करूं तो 600 आरबीसी पे 1 WBC होता है। 600 आरबीसी, आरबीसी में एक क्या होता है? WBC होता है, ठीक है। अब इसके मुख्य कार्य के बारे में हम बात करते हैं, इसका वर्क क्या है, कार्य क्या है। तो इसका जो मुख्य कार्य होता है, शरीर, जो हमारे शरीर होते हैं ना, तो शरीर के रोगों के संक्रमण से बचाना है। तो इसका मुख्य कार्य शरीर के रोगों के संक्रमण से बचाना तथा इम्यून सिस्टम को बढ़ाना है। जो हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम है उसको क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं, ठीक है। यदि बाहर से किसी रोग के कीड़े हमारे शरीर में घुस जाते हैं तो इसके इर्द गिर्द घेरा डालकर ये उसको नष्ट कर डालता है। मतलब WBC क्या करता है, उस कीड़े के अंदर आ, उसके चारों तरफ घेरा डाल के उसको नष्ट कर देता है। इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, शरीर का बॉडीगार्ड भी बोलते हैं, शरीर रक्षक या बॉडीगार्ड भी इसको बोलते हैं हम। तो देखिए, WBC की सहायता से घाव जल्दी भर जाते हैं। मतलब हमारे शरीर में जो WBC की, जो WBC हमारे शरीर में जो होता है उसके वजह से जो हमारे शरीर में घाव होते हैं वो जल्दी ही भर जाते हैं। WBC का अधिक भाग 60% से 70% न्यूट्रोफिल्स कणिकाओं का बना होता है। न्यूट्रोफिल्स कणिकाएं ऐसे रोगाणुओं तथा जीवाणुओं का भक्षण करती हैं, ठीक है। तो न्यूट्रोफिल्स कणिकाएं का वर्क क्या होता है, तो जीवाणुओं तथा रोगाणुओं तथा जीवाणुओं का भक्षण करना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इसके कितने टाइप्स। यहाँ पे हम बात करते हैं White Blood Cell मतलब WBC की। तो WBC के दो मुख्य भाग होते हैं, कौन कौन से? तो फर्स्ट होता है एक ग्रेनुलोकाइट्स होता है, दूसरा होता है ग्रेनुलोकाइट्स, ठीक है। मैं अगर बात करूं एक ग्रेनुलोकाइट्स की, तो देखिए, जिसके प्रोटोप्लाज्म में दाने न हो, क्या मतलब जिसके प्रोटोप्लाज्म में दाने न हो उसे हम क्या बोलते हैं, एक ग्रेनुलोकाइट्स बोलते हैं। देखिए, मोनोसाइट का निर्माण भी बोन मैरो में ही होता है।
कहां पर होता है? बोन मैरो में ही होता है। मोनोसाइट्स का निर्माण जो होता है बोन मैरो में ही होता है। यह मतलब ब्लड में तीन से लेके आठ परसेंट तक पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद होता है लिम्फोकाइट्स। लिम्फोकाइट्स जो होता है ना वो साधारण अवस्था में 22 से 35 परसेंट तक होता है, ठीक है। इसका निर्माण शरीर के लिम्फ धातु में ही होता है, जैसे कि टॉन्सिल हो गया, स्प्लीन, थाइमस आदि में होता है, है ना। इसको हम दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, एक होता है टी लिम्फोकाइट्स, एक होता है बी लिम्फोकाइट्स, ठीक है। जो टी लिम्फोकाइट्स होता है ना वो Cancer सेल को रिमूव करता है। इसका मेन जो वर्क होता है ना वो Cancer सेल को मारने का काम होता है, मतलब Cancer सेल को रिमूव कर देता है। और दूसरा जो काम होता है HIV के अटैक से भी बचाता है। अगर HIV अटैक करता है तो उस केस में भी उससे प्रोटेक्शन प्रदान करता है, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं बी लिम्फोकाइट्स के। ये प्रतिरोधक कैपेसिटी को बढ़ाता है, मतलब हमारे शरीर में जो रोगों की क्षमता होती है, लड़ने की क्षमता होती है, उसको इंक्रीज करता है बी लिम्फोकाइट्स, ठीक है ना। अब देखिए, अब अग्रेनुलोसाइट्स क्या होता है, तो ग्रेनुलोसाइट्स जिसके प्रोटोप्लाज्म में दाने हो, इसका निर्माण बोन मैरो में होता है, ठीक है ना। मैंने क्या बताया कि ग्रेनुलोसाइट्स जिसके प्रोटोप्लाज्म में दाने होते हैं, ठीक है, और जिसका निर्माण बोन मैरो में होता है, ठीक है। अगर मैं प्राकृतिक अवस्था में देखें तो ये ब्लड के अंतर्गत न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, इसमें न्यूट्रोफिल्स की बात करते हैं जो 55 से 70 परसेंट तक होता है। यूसिनोफिल्स जो होता है 2 से 7 परसेंट होता है, और बीसोफिल्स जो होता है वन बाई फोर से वन परसेंट होता है, मतलब जीरो पॉइंट टू फाइव से वन परसेंट तक इसमें रहता है, ठीक है। अब WBC की कमी से होने वाले रोग कौन-कौन से हैं, तो WBC की कमी से होने वाले रोग Cancer और HIV है, ठीक है ना। अगर WBC की कमी हो जाती है तो उस केस में हमारे शरीर में Cancer होता है या फिर HIV हो जाता है। अब एक चीज और ध्यान देने वाली बात है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि WBC की जो संख्या अगर डिक्रीज हो जाती है, घट जाती है, तो उस केस में हमें क्या हो जाता है, ल्यूकोपीनिया हो जाता है। अगर WBC की मात्रा हमारे शरीर में कमी आ जाती है तो उस केस में ल्यूकोपीनिया होता है, और WBC की मात्रा हमारे शरीर में अगर बढ़ जाती है तो ल्यूकेमिया होता है। मतलब दोनों में दिक्कत है, अगर घट जाए तब भी दिक्कत और बढ़ जाए तब भी दिक्कत है, ठीक है।